पहली हेरा फेरी के डायरेक्टर प्रियदर्शन ने हेरा फेरी थ्री को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया है। प्रियदर्शन ने कहा है कि वो कभी भी दोबारा से हेरा फेरी को बनाने की हिम्मत नहीं करते। प्रियदर्शन ने साल 2000 में रिलीज हुई फिल्म हेरा फेरी का डायरेक्शन किया था। ये फिल्म क्लासिक कल्ट बन गई। इसे प्रियदर्शन ने नीरज वोरा के साथ मिलकर बनाया था। इसके बाद फिर हेरा फेरी के डायरेक्शन की कमान नीरज वोरा ने ले ली और एक बार फिर से उन्होंने हेरा फेरी में जान फूंक दी। अब हेरा फेरी का तीसरा पार्ट बनने जा रहा है। इस फिल्म में अक्षय कुमार, परेश रावल और सुनील शेट्टी तीनों काम कर रहे हैं। सत्रह साल बाद हेरा फेरी का तीसरा पार्ट बनने जा रहा है, जिसे फरहाद शामजी डायरेक्ट कर रहे हैं। लोग इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं, इसे शब्दों में बयां कर पाना मुश्किल है। लेकिन इस फिल्म पर हेरा फेरी के पहले डायरेक्टर प्रियदर्शन का बड़ा बयान सामने आ गया है। Bollywood हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक प्रियदर्शन ने हेरा फेरी सीक्वल को लेकर अपना रिएक्शन दिया है। उन्होंने कहा, एक क्लासिकल फिल्म एक बार ही बनती है, आप दो बार जादू होने की उम्मीद नहीं कर सकते। हेरा फेरी की शान हमेशा बनी रहेगी। मुझे खुशी है कि मैं उसका हिस्सा था। मैं कभी इसे दोबारा बनाने की हिम्मत नहीं करता। भले ही आप ओरिजिनल वाला चार्म ले आएं, पुरानी स्टार कास्ट को वापस ले आएं, लेकिन परिणाम समान नहीं हो सकते। हालांकि फिर भी मैं किसी चमत्कार की संभावना से इनकार नहीं कर रहा हूं। इसके अलावा प्रियदर्शन ने हेरा फेरी फिल्म की लीड स्टार कास्ट को लेकर बात की। उन्होंने कहा, अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी, तब्बू, परेश रावल और नीरज वोरा और मैं, हम पूरी शूटिंग के दौरान एक परिवार की तरह थे, लेकिन अब उस तरह की करीबियां हमारे बीच नहीं हैं। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि प्रियदर्शन एक बहुत काबिल डायरेक्टर हैं। उन्होंने चुप चुप के, हंगामा, खट्टा मीठा और भागम भाग जैसी फिल्में बनाकर लोगों को इतना हंसाया कि कोई दूसरा डायरेक्टर इस मैजिक को नहीं दोहरा सका। हालांकि उनकी पिछली फिल्म हंगामा टू बुरी तरह फ्लॉप हुई थी, जिसने दर्शकों का दिल तोड़ दिया था। फिलहाल प्रियदर्शन के इस बयान पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।